इस कंडीशन में आपको चार सौ रुपए का कमीशन मिल जाएगा। हेलो गाइस, मैं हूं सर्वेश और आप देख रहे हैं न्यूज़ टिप। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आप एक सीएससी वीएलई हैं तो एक बहुत अच्छा मौका है आपके पास कि आप axis bank के credit card को अप्लाई करवा सकते हैं अपने ग्राहकों के लिए और इसमें पर कार्ड आपको चार सौ रुपये का कमीशन मिलने वाला है। बेहद ही आसान तरीका है, आप अपने पोर्टल से आसानी से कर सकते हैं और कस्टमर को credit card की ज़रूरत भी होती है। तो कंप्लीट गाइड करूंगा कैसे इसे अप्लाई करना है। बस आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ताकि ऐसे तमाम सारे इन्फॉर्मेटिव और अपडेटेड वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। तो आइए शुरू करते हैं। तो गाइस जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे बताया जा रहा है congratulation, now Axis Bank credit card service is live on digital Seva portal. मतलब डिजिटल सेवा पोर्टल पे इसे लाइव कर दिया गया है। All VLE are eligible for this service. कोई भी वीएलई, आपके पास बैंक बीसी हो ना हो, कोई इसमें झंझट नहीं है कि axis bank के जो बीसी होंगे वही इसके लिए आवेदन कर पाएंगे। कोई भी वीएलई इसका, इसके लिए आवेदन कर सकते हैं अपने ग्राहकों के लिए। और VLE will get R S four hundred per lead conversion as commission. जो भी लीड आप डालोगे, अगर वो लीड कन्वर्ट हो जाता है कार्ड में, यानी कि ग्राहक को आपके कार्ड मिल जाता है, तो उस दशा में आपको चार सौ रुपए का कमीशन मिलने वाला है। चाहे वो credit card पचास हजार रुपए का हो, एक लाख रुपए का हो या दस हजार रुपए का हो, आपको चार सौ रुपए का कमीशन मिलेगा ही मिलेगा और वो आपको आपके अकाउंट में आ जाएगा सीएससी की तरफ से। इसका प्रोसेस क्या है? VLE need to log in to digital Seva portal using their credential, मतलब आपको अपने क्रेडेंशियल लॉगिन आईडी और पासवर्ड से सीएससी पोर्टल को लॉगिन कर लेना है। Search loan Bazaar and visit loan Bazaar portal, loan Bazaar search करके आप इस पोर्टल पे पहुंच जाएंगे। Select Axis Bank under credit card section and submit customer information. केवल आपको अपने डिजिटल सेवा पोर्टल खोल करके लोन बाजार सर्च करके अपने ग्राहकों का डिटेल भर के सबमिट कर देना है। तो आइए देख लेते हैं कैसे करना है इसे। गाइज यहाँ पे मैंने डिजिटल सेवा पोर्टल खोल लिया है और आप सर्च बार में आ जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे लोन, लोन बाजार और इस पर क्लिक करेंगे, लॉगिन विद डिजिटल सेवा, और फिर आप इस पोर्टल पे पहुंच जाएंगे। ये सीएससी का बीएफ यानी बिजनेस फैसिलिटेटर पोर्टल होता है। यहाँ पे credit card सेक्शन में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको एक्सिस या एचडीएफसी मिल जाएगा, आपको यहाँ से एक्सिस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे पूरा गाइडलाइन दिया हुआ है, ग्राहक का नाम दर्ज करें और डीओबी आधार कार्ड के अनुसार होना चाहिए। मतलब यहाँ पे भी डिटेल बताया गया है, आपको एक गाइड किया गया है कि आधार कार्ड के अनुसार ही ग्राहक का नाम और जन्म तिथि डालें। केवल ग्राहक का मोबाइल नंबर दर्ज करें, मतलब ग्राहक का ही मोबाइल नंबर डालें, अपना मोबाइल नंबर ना डाल दें। गलत पता या अन्य जानकारी दर्ज ना करें, मतलब एग्जैक्ट एग्जैक्ट जानकारी आप डालें ग्राहक का। ग्राहक की सहमति के बाद ही credit card का चयन करें, मतलब आप ग्राहक को दिखा लें कौन सा credit card उनको मिल रहा है, उसके हिसाब से काम करें। कृपया बैंक स्टाफ एम्प्लाई विकल्प में अपनी सही सीएससी आईडी दर्ज करें। मतलब जो बैंक स्टाफ या एम्प्लाई का ऑप्शन आएगा कि कौन इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करवा रहे हैं, तो उसमें आपको अपना स्टाफ के रूप में, एम्प्लाई के रूप में अपनी सीएससी आईडी डाल देना है ताकि आपको कमीशन दिया जा सके। गलत सीएससी आईडी दर्ज करने की स्थिति में वीएलई को कमीशन का भुगतान नहीं किया जाएगा। मतलब जब आप अपना सीएससी आईडी डालेंगे, गलती से आपने कोई एक दो अंक मिस कर दिया, गलत डाल दिया और फिर उस दशा में आपको कमीशन नहीं मिल पाएगा। केवल गुणवत्तापूर्ण लीड ही उत्पन्न करें, मतलब जो सही सही डिटेल हो, ऐसा नहीं कि फर्जी लीड डालते रहे चार सौ रुपये के चक्कर में कोई कन्वर्ट हो जाएगा। तो आप एकदम सटीक जानकारी ही इसमें डालें। तो इसे क्लोज करते हैं और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे कस्टमर का नाम फिल कर देंगे, कस्टमर का पैन कार्ड नंबर डालेंगे, कस्टमर का मोबाइल डालेंगे, स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे और डिस्ट्रिक्ट यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। आगे कस्टमर के मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को सबमिट करेंगे, क्रेडिट कार्ड का टाइप सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद अपना सीएससी आईडी लीड जनरेशन वाले में जहां पे एम्प्लाई कोड पूछा जाएगा वहां पे अपना सीएससी आईडी डाल देंगे, इस फॉर्म को सबमिट कर देंगे और फिर बैंक स्टाफ उनको कांटेक्ट करके और उनको क्रेडिट कार्ड उपलब्ध करवा देंगे। इस कंडीशन में आपको चार सौ रुपये का कमीशन मिल जाएगा। तो आशा करता हूं आज का ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मिलूंगा किसी और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।